हेलो फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में हम आपसे डिस्कस करेंगे इस डिज़ाइन के बारे में हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं। ये फ्रेंड्स हमारे पास एलिवेशन डिज़ाइन है जो कि बहुत ही अच्छा ये हमारा डिज़ाइन है, काफ़ी लेटेस्ट डिज़ाइन है, काफ़ी मॉडर्न डिज़ाइन है जो कि बहुत ही अच्छा हमने ये डिज़ाइन किया हुआ है। तो फ्रेंड्स हम आपको आज इस वीडियो में इसका पूरा थ्री मॉडल डिस्कस करने वाले हैं। ये हमने इसको पूरा ही थ्री में ये हमने डिज़ाइन किया हुआ है। साथ में हम आपको बताएंगे इसका पूरा थ्री प्लान के बारे में। ये हमारे पास इसका पूरा ही थ्री में प्लान रहेगा और थ्री प्लान के साथ में फ्रेंड्स हम आपको बताएंगे इसका मैप के बारे में, मीन्स की नक्शा के बारे में। ये हमारे पास इसका ये नक्शा रहेगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड ऑन क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि हमारी प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये फ्रेंड्स हमारा जो डिज़ाइन है, आप ये जो डिज़ाइन देख रहे हैं, इसका ये जो कवर्ड एरिया है ये 37 फीट बाई 40 फीट में ये हमने डिज़ाइन किया हुआ है। मीन्स कि इसका ये जो पूरा जो कंस्ट्रक्शन का एरिया है ये 37 फीट बाई 40 फीट का है, जो कि काफ़ी अच्छा जिसके अंदर हमने ये डिज़ाइन किया हुआ है। तो ये हमारे पास एलिवेशन का डिज़ाइन है, काफ़ी अफोर्डेबल डिज़ाइन है। इसमें आप देखेंगे फ्रेंड्स कि हमारी जो फिनिशिंग दी हुई है पूरा ही पेंट फिनिश में हमारा ये डिज़ाइन है। इसमें हमने माइनर यूज में हमने इसमें टाइल का किया हुआ है। ये आप देखेंगे ये हमने हमने इसमें टाइल का यूज किया हुआ है। ये आप जो कॉलम में देख रहे हैं ये भी हमने इसमें टाइल का ही यूज किया हुआ है। बाकी आप पूरा ही पेंट फिनिश में हमारा ये डिज़ाइन है। आप ये जो लाइनिंग में देख रहे हैं ये भी हमारे पास इसमें टाइल का यूज है। ये हमारे पास इसमें एमएस की रेलिंग रहेगी। बाकी इसमें पूरा ही हमारे पास ये पेंट फिनिश रहेगा और इसमें हमारे पास ये डार्क ग्रे कलर का हमारा ये पेंट रहेगा। तो ये हमारे पास एलिवेशन का डिज़ाइन है जो कि काफ़ी अफोर्डेबल ये हमारा डिज़ाइन है। इसे फ्रेंड्स आप थ्री मॉडल में भी अच्छे से देख सकते हैं कि ये हमारा कुछ इस तरीके से ये हमने इसको डिज़ाइन किया हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छा ये डिज़ाइन है। इसका ये जो फ्रंट है ये 37 फीट का फ्रंट है और अंदर ये जो गहराई है ये 40 फीट की गहराई है। तो ये हमारे पास जो टोटल कवर्ड एरिया है ये हमारे पास 37 फीट बाई 40 फीट में ये हमारा डिज़ाइन है। इसमें आप देख रहे होंगे ये हमने इसमें टाइल का यूज किया हुआ है, यहाँ पर भी ये हमारा ये टाइल का ही यूज है। बाकी आप जितनी भी आप इसमें फिनिशिंग देख रहे हैं पूरा ही पेंट फिनिश में हमारा ये डिज़ाइन है। तो काफ़ी अच्छा ये काफ़ी बढ़िया हमारा ये डिज़ाइन है। 3BHK का हमने इसमें डिज़ाइन किया हुआ है। तो इसमें आप देखेंगे कि हमारे घर की जो एंट्री होगी वो हमारे पास यहाँ से ये एंट्री होगी, यहाँ से हम अपने घर के अंदर आएंगे। ये हमें यहाँ पर दो स्टेप मिलेंगे, दो स्टेप को अप करके ही हम अपने इस बरामदे में आएंगे। ये हमारे पास फ्रंट में ये हमारे पास एक बरामदा मिलेगा जो कि काफ़ी बड़े साइज का ये हमारा बरामदा है। तो ये हमारे पास फ्रंट जो एलिवेशन है, मैं आपको पहले इसके पूरा थ्री मॉडल के बारे में ही डिस्कस करा देता हूँ।
तो ये हमारे पास फ्रेंड ये बरामदे का डिज़ाइन है जो कि काफ़ी बड़े साइज़ का ये हमारा बरामदा है। इसमें आप अपने अकॉर्डिंग भी कुछ किसी भी टाइप से आप इसमें सेटिंग दे सकते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पर ये दो चेयर की हमने यहाँ पर ये सेटिंग दी हुई है, तो यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग भी कस्टमाइज सेटिंग दे सकते हैं। हमारे घर का फ्रेंड जो एंट्रेंस डोर है वो हमारे पास यहाँ से है। ये आपको जो डोर दिखाई दे रहा है, इस डोर से हम अपने घर के अंदर आएंगे। तो इस डोर से जैसे इसमें आगे बढ़ेंगे तो फ्रेंड्स हमें यहाँ पर एक काफ़ी बड़े साइज़ का एक हॉल मिलेगा। ये हमारे पास एक हॉल होगा जो कि बहुत ही बड़े साइज़ का हमारा हॉल है, जिसको फ्रेंड्स हम अपना एक लिविंग और डाइनिंग दोनों के पर्पज़ से इसे यूज करेंगे। हमारे पास यहाँ पर ये सिक्स सीटर ये हमारे पास डाइनिंग टेबल का डिजाइन रहेगा। ये जो फ्रेंड्स हमारा कॉर्नर होगा, इस कॉर्नर में हमें यहाँ पर ये एल शेप में सोफ़ा की सिटिंग मिलेगी, जिसमें हमारे पास थ्री सीटर सोफ़ा की टू सिटिंग होगी। ये जो फ्रेंड्स हमारी वॉल होगी, इस वॉल पे हमारे पास टीवी कैबिनेट का डिजाइन रहेगा और इस वाले कॉर्नर में हमें यहाँ पर एक मंदिर का डिजाइन मिलेगा। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास हॉल है जिसको हम मल्टीपर्पज़ से इसे यूज कर सकते हैं। इसमें हमारे पास ये लिविंग एरिया है, डाइनिंग एरिया है, इसमें हमारे पास ये पूजा मंदिर का भी डिजाइन है। तो काफ़ी अच्छा ये हमने इसमें डिजाइन किया हुआ है। ये फ्रेंड्स हमारे पास बेडरूम का डिजाइन है। यहाँ पर हमारे पास एक बेडरूम है। बेडरूम में आप देखेंगे कि हमारे पास दो विंडो रहेंगी। दोनों विंडोज से हमारे अपने इस बेडरूम का अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। बेडरूम में आप देखेंगे हमारे पास यहाँ पर ये बेड का डिजाइन होगा। इस वॉल पे हमें ये कवर्ड का डिजाइन मिलेगा। यहाँ पर ये हमारे पास कवर्ड का डिजाइन है और इस वॉल पे हमें मिलेगा टीवी कैबिनेट का डिजाइन। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास बेडरूम का हमारे पास ये डिजाइन है, ये हमारे पास बेडरूम है। ये फ्रेंड्स हमारे पास किचन का डिजाइन है। यहाँ पर हमारे पास एक किचन रहेगा। किचन में आप देखेंगे कि हमारे पास ये एल शेप में किचन का प्लेटफॉर्म होगा। किचन हमारे पास मॉड्यूलर होगा। किचन के अंदर हमें यहाँ पर एक विंडो मिलेगा, तो इस विंडो से ही हमारे अपने इस किचन का भी अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास स्टेयरकेस का डिजाइन रहेगा। यहाँ से जाएंगे हम अपने फर्स्ट फ्लोर पे। ये हमारे पास स्टेयरकेस है, तो ये हमारे पास फ्रेंड्स स्टेयरकेस का डिजाइन है। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा सेकंड बेडरूम का डिजाइन। यहाँ पर हमारे पास रहेगा सेकंड बेडरूम। ये जो बेडरूम होगा इसमें हमें यहाँ पर एक विंडो मिलेगा, तो इस विंडो से भी हमारे इस बेडरूम का अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। बेडरूम में आप देखेंगे हमारे पास यहाँ पर एक बेड का डिजाइन मिलेगा। इस वॉल पे हमें मिलेगा ये कवर्ड का डिजाइन और ये जो हमारी वॉल होगी इस वॉल पे ये हमारे पास टीवी कैबिनेट का हमारा डिजाइन होगा। ये जो फ्रेंड्स हमारा बेडरूम होगा, इस बेडरूम में हमने यहाँ पर एक डोर दिया हुआ है, तो ये जो डोर होगा ये जाएगा हमारे डक्ट के अंदर। ये हमारे पास एक डक्ट होगी जो कि काफ़ी बड़े साइज के हमारे डक्ट है। इसे आप अपना एक ओटीएस भी बोल सकते हैं। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा यहाँ पर एक कॉमन टॉयलेट का डिजाइन। ये हमारे पास कॉमन टॉयलेट है। ये जो फ्रेंड्स हमारा टॉयलेट है, इस टॉयलेट को फैमिली का कोई भी मेंबर यूज कर सकता है या फिर हमारा कोई भी गेस्ट वगैरह आता है तो वो भी इस टॉयलेट को यूज कर सकता है। इसमें हमने बाथिंग एरिया को और टॉयलेट सीट दोनों को इसमें हमने कंबाइंड रखा हुआ है। ये जो हमारा टॉयलेट है इसमें हमारे पास यहाँ पर एक वेंटिलेटर रहेगा, तो इस वेंटिलेटर से ही हमारे अपने इस टॉयलेट का अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा।
ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा थर्ड बेडरूम का डिजाइन। यहाँ पर हमारे पास ये थर्ड बेडरूम होगा। ये जो हमारा बेडरूम होगा इसमें हमें यहाँ पर एक विंडो मिलेगा। ये आप जो देख रहे हैं ये हमारे पास एक विंडो होगा, तो इस विंडो से हमारे इस बेडरूम का भी अच्छे से वेंटिलेशन होता रहेगा। बेडरूम में हमें यहाँ पर एक बेड का डिजाइन मिलेगा, इस वॉल पे हमें ये कवर्ड का डिजाइन मिलेगा और यहाँ पर मिलेगा टीवी कैबिनेट का डिजाइन। ये जो हमारा बेडरूम होगा इसके लिए भी हमने टॉयलेट प्लस बाथरूम से ऐड किया हुआ है। ये हमारे पास अटैच हमारा ये टॉयलेट होगा और ये जो हमारा टॉयलेट होगा इसमें भी हमने बाथिंग एरिया को और टॉयलेट सीट दोनों को इसमें हमने कंबाइंड ही रखा हुआ है। तो ये फ्रेंड्स हमारे पास थ्री डी प्लान है जो कि आपको बहुत ही अच्छे से ये क्लियर हो गया होगा। इसमें हमारे पास तीन बेडरूम हैं, काफ़ी बड़ी साइज का बीच में एक हॉल है। ये हमारे पास यहाँ पर एक किचन और स्टेयरकेस का डिजाइन है। इसमें हमारे पास जो टॉयलेट है एक रूम से हमने अटैच किया हुआ है, एक हमारे पास एक कॉमन टॉयलेट है। जो भी हमारे पास इसमें फ्रेंड जो बेडरूम है, बेडरूम भी हमारे पास काफ़ी बड़े साइज के हैं। तो ये हमारे पास थ्री डी प्लान है जो कि आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और ये हमारे पास एलिवेशन है जो कि काफ़ी मॉडर्न, काफ़ी लेटेस्ट हमने इसको डिजाइन किया हुआ है। ये फ्रेंड्स हमारे पास सिर्फ इसमें हमने डिजाइन की हुई है, इसमें हमारे पास ये टेरेस का डिजाइन नहीं है, सिर्फ हमारे पास इसमें हमने वॉल को डेकोरेट किया हुआ है। तो ये हमारे पास एलिवेशन का हमारा डिजाइन है जो कि बहुत ही अच्छा डिजाइन है। और ये इसका रेंडर व्यू है जो कि क्लियर व्यू है, जो कि बहुत ही अच्छा ये हमारा डिजाइन बन के निकलेगा। तो ये हमारे पास एलिवेशन का डिजाइन है फ्रेंड्स। अब हम चलते हैं इसके मैप की तरफ। ये फ्रेंड्स हमारे पास मैप है। मैप आप देख रहे होंगे कि हमारा जो मैप है ये हमारे पास 37 फीट बाई 40 फीट का हमारे पास ये कवर्ड एरिया है। तो इसमें फ्रेंड्स आप देख रहे होंगे कि हमारे घर की जो एंट्री हो रही है वो हमारे पास यहाँ से ये हमारे दो स्टेप को अप करके हमारी ये बरामदे में एंट्री हो रही है, जो कि हमारे पास है 20 feet 11 inch by 10 feet 2 inch का हमारे पास ये बरामदा है, जो कि काफ़ी बड़े साइज का हमारे बरामदा है। बरामदे से ही हमें यहाँ पर डोर दिया हुआ है। तो इस डोर से जाएंगे हम अपने इस हॉल के अंदर। ये हमारे पास एक काफ़ी बड़े साइज का हॉल होगा जिससे हम अपना एक लिविंग और डाइनिंग के पर्पज़ से हम अपना यूज करेंगे। ये हमारे पास 24 फीट बाई 15 फीट का हमारे पास पूरा ये हॉल रहेगा। यहाँ पर फ्रेंड्स हमारे पास ये बेडरूम होगा जो कि 10 फीट 5 इंच बाई 13 फीट का हमारे पास ये बेडरूम होगा। ये हमारे पास किचन का डिजाइन रहेगा जो कि 7 फीट बाई 9 फीट का हमारा ये किचन रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास स्टेयरकेस का डिजाइन रहेगा जो कि 6 फीट बाई 9 फीट का हमारे पास यहाँ पर ये स्टेयरकेस रहेगा। ये हमारे पास बेडरूम का डिजाइन रहेगा जो कि 11 फीट बाई 13 फीट का हमारे पास यहाँ पर ये बेडरूम रहेगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा कॉमन टॉयलेट का डिजाइन जो कि 7 feet 8 inch by 6 feet का हमारे पास यहाँ पर एक कॉमन टॉयलेट रहेगा। ये हमारे पास रहेगा टॉयलेट का डिजाइन जो कि अटैच टॉयलेट है। तो ये हमारे पास 7 feet 8 inch by 5 feet 5 inch का हमारे पास ये अटैच टॉयलेट होगा। ये फ्रेंड्स हमारे पास रहेगा बेडरूम का डिजाइन जो कि 15 फीट बाई 13 फीट का हमारे पास ये बेडरूम होगा। और ये हमारे पास रहेगी डक्ट का डिजाइन जो कि 3 feet by 11 feet 9 inch की हमारे पास यहाँ पर ये डक्ट रहेगी।
तो ये फ्रेंड्स हमारे पास मैप है जो कि आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा, जो कि काफ़ी बड़े साइज़ के हमारे पास इसमें बेडरूम है और काफ़ी बड़े साइज़ का हमारा ये हॉल है। तो बहुत ही अच्छा ये हमने इसमें स्पेसियस हमने इसको डिजाइन किया हुआ है। तो ये फ्रेंड्स हमारा जो मैप है, मैप आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। और ये हमारे पास एलिवेशन का डिज़ाइन है, एलिवेशन का डिज़ाइन आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। तो फिलहाल की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्लानिंग के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।